Good morning दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे SSC GD की भर्ती के बारे में। दोस्तों पिछले दो दिन से मैं देख रहा हूं कि जब से सरकार ने ये बताया है कि SSC GD की भर्ती निकलने वाली है और यहां पर एक लाख से ज़्यादा पद अर्धसैनिक बलों में खाली पड़े हुए हैं, तब से यूट्यूब पे SSC GD की जो भर्ती निकलने वाली है उसकी वीडियोस की भरमार मची हुई है। मतलब लाइन लगी हुई है, हर एक से दो घंटे के अंदर दसियों वीडियोस पब्लिश हो रही हैं। कोई उन वीडियोस में बोल रहा है कि SSC GD के आवेदन शुरू, SSC GD का एग्जाम इस डेट को होगा, फिजिकल की डेट आ गई, ये वो पता नहीं क्या क्या। मतलब मैं खुद देखकर बिल्कुल शौक हो गया कि यार अभी तो कोई प्रोग्राम निकला ही नहीं है, केवल एक टेंटेटिव नोटिस निकला है, जिसकी वजह से आप लोग कहाँ तक पहुँच गए कि आपने एग्जाम की डेट भी बता दी, आपका रजिस्ट्रेशन का टाइम बता दिया, उसके बाद में आपने उसकी जो पीईटी होगी सब कुछ बता दिया, आरएमई होगी, मतलब जो भी होगा, डीएमई, डिटेल मेडिकल एग्जाम, मतलब पूरे की पूरी जानकारी लोगों ने यूट्यूब पे दे दी। तो आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने आए हैं कि आखिर सच्चाई है क्या। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि ये वीडियो आपकी है बहुत ज़्यादा काम की। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपको किसी की वीडियो भी देखने की ज़रूरत नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो आप देखेंगे दोस्तों इस समय हम हैं SSC GD की ऑफिस, सॉरी एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर, और जहां पर मैं आपको दिखाने वाला हूं SSC GD की भर्ती की पूरी सच्चाई। ठीक है, तो आप यहां पर अगर नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो आप देखेंगे यहां पर दोस्तों एग्जामिनेशन कैलेंडर यहां पे दिया गया है। ठीक है, तो ये जो एग्जामिनेशन कैलेंडर है इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद में हम आपके लिए इस भर्ती की रिगार्डिंग पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखें दोस्तों, यहाँ पर SSC GD ने ये जो एग्जामिनेशन कैलेंडर अपलोड किया है, यहाँ साफ-साफ लिखा हुआ है staff selection commission tentative calendar of examinations to be held during the period from एक अक्टूबर 2020 टू 31 अगस्त 2021। तो ये टेंटेटिव कैलेंडर है एग्जामिनेशन का, जो कि 1 अक्टूबर 2020 से 31 अगस्त 2021 के बीच में होने वाला है। तो हम सबसे नीचे इसको स्क्रॉल करके आते हैं, जहां पर दोस्तों SSC GD के बारे में यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, तो ये है दोस्तों 20 नंबर पे SSC GD का वो कैलेंडर जहां पर इसके भर्ती के बारे में बताया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कांस्टेबल जीडी इन सीएपीएफ यानी कि सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स। अब दोस्तों सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स में सीआईएसएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी, एसएसबी, ये पूरी की पूरी जो है वो फोर्सेस आती हैं। उसके बाद में दोस्तों NIA, national investigation agency और SSF and rifleman GD in Assam rifles. तो ये इन दोस्तों ये जो डिपार्टमेंट हैं, ये जो फोर्सेस हैं, इनमें भर्ती निकलने वाली है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि भर्ती नहीं निकलने वाली है, भर्ती निकलेगी, ठीक है, ज़रूर निकलेगी। एक चीज़ आपको और दिखा देना चाहता हूँ दोस्तों, ये है, ये वाला जो कॉलम है दोस्तों, ये डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट का है कि इसकी जो एडवर्टाइजमेंट निकलेंगे, नोटिफिकेशन निकलेगी, वो कब निकलेगी। यहाँ पर आपके दोस्तों क्लोजिंग डेट होगी कि आपका जो एग्जाम मतलब सॉरी ये फॉर्म फिलअप करने का जो लास्ट डेट होगी वो क्या होगी, और यहाँ पर डेट ऑफ एग्जामिनेशन दी गई है। लेकिन ध्यान रखें ये पूरी की पूरी डेट टेंटेटिव है, ये डेट 90% चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर कांस्टेबल जीडी की भर्ती अगले साल निकलने वाली है 2021 में, और आपके जो एडवर्टाइजमेंट है दोस्तों वो 25 मार्च 2021 को दिया गया है। तो 25 मार्च की जगह दोस्तों ये फरवरी में भी निकल निकल सकता है और ये मई जून तक भी जा सकता है। वो है दोस्तों एसएससी के ऊपर और इन फोर्सेस के ऊपर। जितनी जल्दी ये फोर्सेस अपना रिक्त पदों का जो ब्यौरा है वो SSC GD के लिए दे देंगे, उनके लिए जो इनका टर्म कॉन्ट्रैक्ट होता है एक दूसरे के बीच में, जितनी जल्दी ये कार्रवाई हो जाएगी उतनी जल्दी ये वैकेंसीज के लिए एडवर्टाइजमेंट निकल जाएगा। तो वैसे दोस्तों जो टेंटेटिव डेट दी गई है वो 25 मार्च 2021 दी गई है, और अगर 25 मार्च 2021 के लिए इनकी वैकेंसीज की नोटिफिकेशन आ जाती है तो 10 मई 2021 तक इनके जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म आप फिलअप कर पाएंगे। 10 मई 2021 तक इसकी लास्ट डेट होगी। उसके बाद में अगर ये दोनों डेट पे टाइम से हो जाता है, जैसे कि एडवर्टाइजमेंट 25 मार्च के लिए और क्लोजिंग डेट 10 मई 2021 के लिए, तो आपका जो एग्जाम होगा वो 2 अगस्त 2021 से 25 अगस्त 2021 के बीच में एग्जाम किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये टेंटेटिव शेड्यूल दिया गया है एसएससी की तरफ से। अगर ये टेंटेटिव शेड्यूल में जैसे फर्स्ट में ही डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट 25 मार्च को निकल जाती है तो आपकी जो फॉर्म फिलअप होंगे वो 10 मई 2021 तक हो जाएंगे। और अगर आपका ये दोनों डेट ठीक से मतलब इन इन दोनों डेट पे आपके शेड्यूल के मुताबिक तैयारी हो जाती है दोस्तों एसएससी की, तो जो आपका एग्जाम है वो दस सॉरी दो अगस्त 2021 से 25 अगस्त 2021 के बीच में हो जाएगा। तो यही है दोस्तों ये इस भर्ती से बारे में पूरी जानकारी। तो यहाँ पर दोस्तों सब साफ साफ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि टेंटेटिव कैलेंडर, ये कोई फिक्स डेट नहीं है, जो कि यूट्यूब पे पिछले दो दिनों से वीडियोस आ रही हैं तो वो सब गलत हैं दोस्तों। यहाँ पर ये टेंटेटिव डेट दी गई है। मैं ये बोल रहा हूँ कि भर्ती होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, एक लाख से ऊपर पदों पर भर्ती होगी।
लेकिन दोस्तों वो भर्ती की एग्जैक्ट डेट अभी तक नहीं आई है। तो अगर एग्जैक्ट डेट आपको चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल पर आपके लिए बिल्कुल करेक्ट न्यूज़ लेके आते रहते हैं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लें, जिससे किसी भी गवर्नमेंट जॉब की अगर ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाती है तो आपको सबसे पहले हमारे यूट्यूब चैनल पर उसकी वीडियो देखने को मिलेगी और आपके लिए बिल्कुल सही न्यूज़ दी जाएगी। क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल पर केवल वही वीडियो अपलोड करते हैं जिनकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन अपलोड हो जाता है। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।